मेरा नाम हुजूर नंद चौधरी है और मैं एक डिज़ाइनर और आर्किटेक्ट हूँ। और भोपाल के और भोपाल और मध्य प्रदेश के विभिन्न जो आप सड़कों पे सौंदर्यीकरण के काम देखते हैं, ये काम मेरी यूएसपी है। देखिए, अभी बहुत इनिशियल स्टेज है। मैं, मेरे को एमपीसीए ने as a consultant designer appoint किया है म्यूज़ियम डिज़ाइन करने के लिए। और मैं स्पेशल आभार व्यक्त करता हूँ अभिलाष खांडेकर जी को जिन्होंने मेरा, मेरे टैलेंट को समझा और मुझे वहाँ बुलाया और मौका दिया अपना काम दिखाने का, जिसके बेसिस पे मुझे ये प्रोजेक्ट मिला। और देखिए, क्रिकेट म्यूज़ियम है तो ऑफ कोर्स क्रिकेट के बारे में बात होगी और इस पे अभी काम चल रहा है और आने वाले साल में इसको बड़े लेवल पे इसका उद्घाटन भी किया जाएगा। तो अभी के लिए फ़िलहाल मैं इसमें बहुत आपको डिटेल नहीं बता सकता हूँ क्योंकि अभी बहुत इनिशियल स्टेज है। हाँ, पर यह है कि इसका काम ज़रूर चल रहा है। जी देखिए, क्रिकेट स्टेडियम में म्यूज़ियम होना ये अपने आप में एक यूनिक बात है। तो डेफिनेटली ये देश का एक पहला और यूनिक म्यूज़ियम होगा जो क्रिकेट स्टेडियम में होगा। और ऑफ कोर्स ये एक्सक्लूसिव चीज़ है, तो बहुत प्रेस्टिजियस प्रोजेक्ट है ये। और एम पी सी ए इसको बहुत सीरियसली इस पे काम भी कर रहा है और हम, हमारी पूरी टीम है जिस पे हम इस प्रोजेक्ट पे वर्किंग चल रही है। जी, अगर आप अगर आप देखें तो क्रिकेट म्यूज़ियम में अपने देश में है नहीं। एक छोटा सा प्राइवेट क्रिकेट म्यूज़ियम ज़रूर है पुणे में, पर किसी भी क्रिकेट एसोसिएशन का एक प्रॉपर म्यूज़ियम होना वो नहीं है। तो ये अपने आप में एक यूनिक विचार भी है और यूनिक प्रोजेक्ट भी है। देखिए, मैं डिज़ाइनर तो मैं अकेला ही हूँ और मेरी टीम है जो उसको साथ में एग्जीक्यूशन के टाइम पे काम करेगी। तो मेन तो काम मेरा ही है डिज़ाइनिंग का, उनका सारा कंसेप्चुअलाइजेशन से सारी चीज़ें लेके, सोवीनियर आइटम से लेके सारा ही ए टू जेड ऑफ म्यूज़ियम, काफ़ी एलाबरेट सब्जेक्ट है एक म्यूज़ियम का। देखिए, मैं बचपन से ही आर्टिस्ट ऑफ द स्कूल का अवार्ड जीतता आया हूँ और कैमलिन इंडिया जो स्टूडेंट्स कलर्स आते हैं कैमलिन इंडिया, उसका भी नेशनल पेंटिंग कंपटीशन जीत चुका हूँ। और मुझे मेरे मन में हमेशा था कि अपना देश जो है कल्चरली बहुत बहुत वाइब्रेंट है, बहुत सुंदर है, तो क्यों ना उस कल्चर की झलक को अपनी सड़कों पे लाया जाए। और लिंक रोड टू का जब मुझे काम मिला तो मैंने भोपाल की जो सदर मंजिल जो हमारी बिल्डिंग है, हेरिटेज विरासत बिल्डिंग है, उसकी सीलिंग के आर्ट के डिज़ाइन को मैंने मॉडर्न डिज़ाइन में कन्वर्ट किया, जिसके बेसिस पे मुझे ब्रिटिश म्यूज़ियम लंदन ने इनवाइट किया और वहाँ मुझे म्यूज़ियम ट्रेनिंग प्रोग्राम में भी उन्होंने इनरोल किया। ये बहुत प्रेस्टिजियस ट्रेनिंग प्रोग्राम है, इंटरनेशनल प्रोग्राम है, जिसमें सिर्फ इनविटेशन पे ही आप जा सकते हैं, आप उसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो बस वहाँ से जर्नी शुरू हुई। फिर अश्विनी लोहानी साहब ने मेरे को एयर इंडिया म्यूज़ियम डिज़ाइन करने का काम दिया और सौंदर्यीकरण के काम तो एमपी में और भी दूसरे स्टेट्स में मिले ही उसके बेसिस पे। हाँ जी, देखिए हमारे मध्य प्रदेश की एक जो मॉडल रोड जिसे हम कह रहे हैं, ग्रेटर कैलाश रोड, उसका भी डिज़ाइन मेरा ही काम है। और मनीष सिंह जी के द्वारा वो काम प्रोजेक्ट हो पाया था। और मनीष सर के साथ मैंने पहले भी काम किया, link road two, link road one Bhopal का, वीआईपी रोड और भी भोपाल ने तो बहुत ही काम किया है, स्मार्ट सिटी के साथ भी किया है, स्मार्ट रोड जो श्यामला हिल्स पर आप देखते हैं। और इसके अलावा पचमढ़ी का भी जो ताल है वहाँ भी जो सौंदर्यीकरण हुआ है वो भी मेरा ही काम है। तो बेसिकली मैं नए आइडियाज़, नए कंसेप्ट बनाता हूँ, दिखाता हूँ। अब तो इतने टाइम से काम हो रहा है तो सपोर्ट मिलता है। यूनिक काम है तो नेचुरली, और टूरिस्ट को भी पसंद आता है बहुत। फिर एमपी टूरिज़्म के भी आप जितना उनके जो टूरिस्ट साइट्स हैं उस पर हेरिटेज इंटरप्रिटेशन के साइनेजेस लगे हुए हैं स्टेनलेस स्टील के, तो वो भी एक बहुत अच्छा काम लोहानी साहब के दौर में वो काम भी किया। जी देखिए, मैंने स्कूलिंग तो यहाँ भोपाल से ही करी, उसके बाद फिर मैं पुणे आर्किटेक्चर करने गया भारतीय विद्यापीठ से। और उसके बाद ये जो लंदन का प्रोग्राम हुआ, ऐसे और भी बहुत सारे वेरियस प्रोग्राम्स में मैं इन्वॉल्व हूँ। और अब तो ब्रिटिश म्यूज़ियम का फेलो मेंबर भी हूँ और ब्रिटिश म्यूज़ियम इनवाइट करता है मुझे दुनिया की और भी जगहों पे जाके दूसरे लोगों को ट्रेन करने के लिए। जैसे मैं इजिप्ट में कायरो, ऑसवान अभी मैं तीन चार बार होके आ चुका हूँ। और वो ट्रेनिंग प्रोग्राम्स में मैं मैंने काफ़ी लोगों को ट्रेन किया वहाँ म्यूज़ियम के लोगों को कि म्यूज़ियम डिज़ाइन क्या होता है, डिस्प्ले कैसा होता है, ग्राफिक्स क्या होने चाहिए, और भी बहुत सारे फैक्टर्स हैं इसके। मैं बचपन से क्रिएटिव था, तो क्रिएटिविटी मेरा तो ये था कि मैं आर्टिस्ट बनना चाहता हूँ। तो अब अपना एक आर्ट स्टूडियो भी शुरू करने वाला हूँ बहुत जल्दी, स्टूडियो 18 के नाम से, तो वो भी जल्दी आप देखेंगे, इसको बड़े लेवल पे लॉन्च करने की तैयारी चल रही है। देखिए, बनारस में माननीय प्रधानमंत्री जी के थ्रू हृदय वाराणसी एक प्रोजेक्ट हुआ था, जिसमें वाराणसी के गलियों से लेके जो रोड्स घाट्स तक जाती थी, गंगा जी के घाट तक, उन पे काफ़ी सौंदर्यीकरण का काम हुआ। तो मैं फॉर्चुनेट हूँ कि मैं उस प्रोजेक्ट का डिज़ाइनर था और इंटैक दिल्ली में एक सेमी गवर्नमेंट संस्था है जिसको ये काम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से मिला था और इंटैक ने मुझे as a designer for this project appoint किया था। और इस प्रोजेक्ट में मैंने नौ सड़कों का उनको डिज़ाइंस कंसेप्ट बना के दिए थे जो वाराणसी के ही कल्चर से रिलेटेड थे, क्योंकि वाराणसी हमारे देश के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट शहर है और उसके कल्चर को उसकी झलक जो है, जैसे शॉप फ्रंट साइनेजेस हो गए, दीवालों का कलर उसका कैसा रहा, म्यूरल्स हो गए, ऐसे बहुत सारे वहाँ काम हुए, लाइट्स का काम हुआ, तो वो सब मैंने डिज़ाइन करके दिया, जो कि काफ़ी अप्रिशिएट भी हुआ है और वो काम अब हो भी गया है। और इसके अलावा हमारे मध्य प्रदेश की जो मॉडल रोड है इंदौर, ग्रेटर कैलाश रोड, उसका भी मैंने कंसेप्ट और डिज़ाइन वो भी मैंने काम किया और वो काम एग्जीक्यूट भी करके दिया। इसमें मेरे पार्टनर मेहुल जैन थे, जिन्होंने साथ में प्रोडक्शन में बहुत अहम भूमिका निभाई। और हम लोग वो काम आज की डेट में ऐसा है कि मध्य प्रदेश गवर्नमेंट उसको as a model road portray करती है। इनफैक्ट वहाँ जो कॉरपोरेटर थे वो उस टाइम दिलीप शर्मा जी, उन्होंने तो वहाँ बैठ के खाना खाया था फुटपाथ पे। तो ये एक अपने आप में एक यूनिक प्रयास रहा है और आज की डेट में इंदौर की जीके रोड का नाम अर्बन डेवलपमेंट डिपार्टमेंट में, हमारे भोपाल ही नहीं, एमपी में ही नहीं, और भी शहरों के यूएडीडी डिपार्टमेंट्स में उसका नाम हुआ है। तो और Indore of course number one भी आया, तो जीके रोड का जो काम हुआ वो इंदौर को नंबर वन लाने में काफ़ी उसका भी योगदान है। ऑफकोर्स शहर की सफाई तो हुई है, पर ये सौंदर्यीकरण का प्रोजेक्ट भी काफ़ी उसको उसका योगदान रहा है।
सर आपने बताया आपने बुक्स
जी, तो ब्रिटिश म्यूज़ियम लंदन ने जब मैंने लिंक रोड टू का काम किया तो वो उन्होंने उसके ऊपर एक ब्रिटिश म्यूज़ियम ने एक किताब कंपाइल करी थी, जिसमें जो क्रिएटिव लोग हैं दुनिया भर से और भी लोग थे, उसमें से एक मैं भी था जो मुझे भी इनवाइट करके उन्होंने बुलाया था। और उसमें British museum international training programme करके एक किताब है जो उनके लाइब्रेरी में अवेलेबल है और और भी दुनिया के बड़े म्यूज़ियम्स की लाइब्रेरी में अवेलेबल है। तो उसमें मेरे बारे में भी मैं बहुत फॉर्चुनेट था कि मेरे बारे में भी उसमें आ पाया, हमारे भोपाल के लिंक रोड टू के बारे में आ पाया। और जब मैं लंदन से लौटा तो बाबूलाल गौर साहब उस टाइम मंत्री थे, अर्बन डेवलपमेंट मिनिस्टर, उन्होंने हमारे ऑनरेबल सीएम शिवराज जी को जब बताया कि ये अपनी भोपाल की सड़क के बारे में लंदन में आया, तो उस टाइम उन्होंने स्टेट अवार्ड की घोषणा करी मेरे लिए। तो एनीवेज ये सब कुछ काफ़ी डेवलपमेंट हुए और ऐसे काफ़ी काम होते गए। और सौंदर्यीकरण का एक तरीके से जो शब्द है या ब्यूटिफिकेशन, वो मेरे ही काम से जो है वो गवर्नमेंट पॉलिसी में आया।
सर आपने अवार्ड्स की बात की क्या आर्किटेक्चर की दुनिया में भी आपको कौन कौन से अवार्ड मिले?
देखिए, मैं ऐसे अवार्ड नहीं बोलूँगा, पर हाँ ये है कि प्रेस्टिजियस प्रोजेक्ट ज़रूर हाथ में है, जैसे Air India museum for arts and cultural heritage, ये एक अपने आप में बहुत यूनिक म्यूज़ियम है एयर इंडिया आर्ट कलेक्शन का, जिसमें आर्ट क्यूरेटर जो हैं वो मीरा दास जी हैं और म्यूज़ियम का डिज़ाइनर मैं हूँ। और ये एक ऐसा आर्ट कलेक्शन है जो दुनिया भर का आर्ट कलेक्शन है, one of the most expensive art work आपको एयर इंडिया कलेक्शन में मिलेगा। तो मैं बहुत फॉर्चुनेट हूँ कि इस, इस म्यूज़ियम को मैं डिज़ाइन कर पाया हूँ और ये नारीमन पॉइंट मुंबई में है। और एयर इंडिया ने बहुत सपोर्ट किया, अश्विनी लोहानी साहब ने भी बहुत सपोर्ट दिया उसमें। इसके अलावा टूरिज़्म डिपार्टमेंट में भी मैंने मध्य प्रदेश में हेरिटेज इंटरप्रिटेशन पे बहुत काम किया। और आप अगर देखेंगे तो स्टेनलेस स्टील के साइनेजेस जगह जगह लगे हैं, जिसका टूरिस्ट काफ़ी पॉजिटिव फीडबैक भी देखे जाते हैं। तो ऐसे कुछ यूनिक वर्क्स पे काम करता आया हूँ और अब अपने आर्ट वर्क को लेके भी कुछ नया करना चाहता हूँ।
Thank you so much.
Thank you.